RP Bharat, केवल खबरें और कुछ।
नमस्कार, मैं हूं अंजलि, RP Bharat में आपका स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं आज की किसी खास खबर पर।
24 साल पहले चांदन नदी पर बना पुल हुआ ध्वस्त। 1996 में 3 करोड़ की लागत से बांका शहर के पूर्वी छोर पर चांदन नदी पर बना पुल करीब 2.5 माह पूर्व ध्वस्त हो गया। बारिश के कारण चांदन का जलस्तर इतना बढ़ गया है कि एक माह पहले बनाया गया डायवर्सन भी पूरी तरह से ढह गया। पथ निर्माण विभाग के द्वारा ध्वस्त होने के उपरांत टेंडर निकाला गया, किंतु अभी तक टेंडर प्रक्रिया पूर्ण नहीं की गई, जिससे कि साफ तौर पर जिला प्रशासन एवं स्थानीय जनप्रतिनिधि की लापरवाही को दर्शाता है। पुल ध्वस्त होने के कारण वाहनों का परिचालन एवं काफी संख्या में भागलपुर दुमका मुख्य मार्ग पर जाम की समस्या रहती है, जिससे कि यात्रियों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इससे आम जनता का रोजमर्रा अस्त व्यस्त हो गया है। प्रशासन व जनप्रतिनिधियों की लापरवाही से हो सकता है बड़ा हादसा। बौंसी से अभिषेक साह की रिपोर्ट।
2.5-3 महीना से हम लोग जो है इस टूटे हुए पुल पर आना जाना कर रहे हैं। हम लोगों का जान जोखिम में है। स्थानीय जिला प्रशासन या स्थानीय मंत्री, सांसद, विधायक किसी के द्वारा जो है इस पुल के संबंध में कोई पहल नहीं किया गया, जिससे हम लोगों का जान बहुत ही खतरे में। बालू माफिया के द्वारा जो है वो लोग बालू यातायात के लिए जो है ना बनाया था डाइवर्सन, वो भी पानी में टूट गया। उससे होकर हम लोग आना जाना करते थे। अब हम लोगों को पैदल आना जाना पड़ता है। कोर्ट का काम, मार्केट का काम, जो भी है, हम लोगों का मुख्य बाजार बांका है, जिसके कारण जो है हम लोग इस टूटे हुए पुल पर नहीं चलना चाहिए था। जान जोखिम में लेके चल रहे हैं। काफी गहरा पानी है, उसमें हम लोग प्रवेश करके जा भी नहीं सकते। हम लोगों के साथ परेशानी ही परेशानी है। इस दिन भी ये पुल धंस जाएगा, टूट जाएगा, हम लोगों का वो भी आवागमन बाधित हो जाएगा। हम लोग अवैध तरीके से इस पुल पर जा रहे हैं। हम लोगों का जान बिल्कुल ही खतरे में। सारा पब्लिक आने नेता से नाखुश है। हम लोगों के कार्यकलाप से काफी तकलीफ हम लोगों को हो सकता है। आने वाले भविष्य में हम लोग बिहार सरकार के खिलाफ भी जा सकते हैं।
कई पुल टूटा हुआ है, अभी तक कोई जनप्रतिनिधि ध्यान नहीं दे रहा है और प्रशासन लोग भी ध्यान नहीं देता। जान पे जोखिम डाल करके लोग पार हो रहे हैं। हम लोग कब गिर जाएगा, कब जान खतरे में पड़ेगा, उसका कहना मुश्किल है। समझना चाहिए सरकार को या जनप्रतिनिधि को, ऐसा कुछ नहीं कर रहा, अभी तक लापरवाही चल रहा है।
सरकार के तरफ से इसमें कोई ध्यान नहीं है, ठीक है। और प्रशासन भी इसके पीछे मतलब सोया हुआ है। इसको चालू काम करने आम जनता को भी इसमें परेशानी है आने जाने में।
कि आम जनता के दिक्कत हो रहा।
अभी ये चानन नदी पुल पे जा रहे हैं, पुल से होते हुए 2.5-3 महीना हो गया है, अभी तक प्रशासन कोई ध्यान नहीं दे रही है और काफ़ी प्रॉब्लम हो रहा है जनता सबको जाने में। धन्यवाद।
मजदूर क्वालिटी का आदमी है, आने जाने में बहुत दिक्कत है। चानन पुल टूटने के कारण से जो 2.5-3 महीना हो गया है। बहुत आदमी जो है रोड से पार हो रहा है, जा रहा है। अगर कोई तरह से घटना हो जाएगा तो कितना आदमी नुकसान में पड़ जाएगा, टूट टूट जाएगा तो मतलब जो ऐसे बहुत आदमी को नुकसान भी हो सकता है, हाथ पैर भी टूट सकता है, बस के नीचे भी गिर सकता है। इस पर ध्यान देना चाहिए शासन को, प्रशासन को है। सब हम लोग गरीब क्वालिटी का आदमी है, डेली आते हैं जाते हैं, जो जरूरी वाला काम है उसको प्रशासन नहीं देखता है। और क्या ये हम लोग खाने कमाने वाला आदमी है, डेली आते हैं डेली जाते हैं, रोज हम लोग को कमाना है, रोज हम लोग को खाना है। गरीब आदमी हम लोग है, डेली हम लोग को काम धंधा करने के लिए पड़ता है। अगर काम धंधा नहीं करेंगे तो क्या खाएंगे? घर में बाल बच्चा है, पढ़ाई लिखाई भी है, ट्यूशन उशन भी जाते हैं आते हैं, उसमें भी खर्चा होता है। तो बहुत मतलब मजबूरी में है, आने जाने में बहुत परेशानी हम लोग को होता है। इस पर ध्यान देना चाहिए सब, मतलब भाई मुस्लिम हिंदू मुस्लिम मिलके सब जो है ध्यान देना चाहिए।
तो देखिए, ये हमारा बांका का चांदन पुल, जो कि देख रहे हैं 3-4 महीने से टूटा पड़ा हुआ है। यहाँ का लोकल जो भी विधायक MLA जो भी है उसको कोई घंटा फर्क नहीं पड़ रहा है। कुछ भी हो जाए आदमी जान जोखिम में डाल के जा रहा है, लेकिन उन लोग कान में तेल दे के सो गया है बिल्कुल। जरा सा भी केयर नाम का चीज नहीं है उनमें कि उनको उनका टेंडर पास किया जाए या डाइवर्सन बना दिया जाए, कम से कम आम लोगों को जाने आने के लिए कोई सुविधा हो, लेकिन उन लोगों को कोई घंटा फर्क नहीं पड़ रहा है।
बहुत दिक्कत हो रहा है। हम लोग उम्रदराज आदमी हैं, आने आने में बहुत, बहुत कष्ट हो रहा है।
हम लोग को देखिए, हम लोग स्टूडेंट हैं, रोज बांका आते हैं ट्यूशन करने। हम लोग पैदल ही जाते हैं। यहाँ पर यहाँ रूम लिए हैं। रोज अगर कोई पुल टूट गया तो सब आदमी बह जाएगा।
काटता है यहाँ पर।
चावल उवल हो रहा है। प्रशासन 2-2.5 महीना हो गया, पूरा नहीं कर रहा है।
इस
बोले, इस पुल को टूटने से लगभग 2 महीना हो गया। शुरू में अगर प्रशासन इस पर ध्यान देता तो पुल नहीं टूटता। प्रशासन के लापरवाही के कारण ये पुल टूट गया है। इसकी कार्रवाई के लिए हम लोग 2 बार अपने स्तर से डीएम को दरखास्त भी लिख के दिए हैं, पूरा गांव वाला सिग्नेचर करा के दिए हैं, कम से कम हम लोग को डाइवर्सन दीजिए। डाइवर्सन भी आज तक नहीं दिया गया। बाद बाकी धीरे धीरे पुल टूटता चला गया, टूटता चला गया, आज तक वह टूट ही रहा है। अभी तक पब्लिक को क्या दिक्कत है ये पब्लिक समझ रही है, पब्लिक देख रही है। यहाँ हमारे रामनारायण मंडल जी हैं, विधायक हैं, एमएलए हैं, एमपी हैं, कोई इस पर कोई ध्यान नहीं है उनका। चलिए उनकी बात छोड़िए, वे नेता हैं। हमारा प्रशासनिक दृष्टिकोण से अभी जो हमारे डीएम साहब हैं, देखते हैं ये रावत वे रावत, दीपक रावत छाए हुए रहता है पूरा महकमे में कि ये बनाओ ये बनाओ, ये गलत है ये सही है। हमारे ये कौन सा ऐसा डीएम साहब हैं जो कि उनका इस पर कुछ ध्यान ही नहीं है। अब उनका जब ध्यान नहीं है तो हम लोग क्या करें? हम लोग जनता है, जिस तरह से देखते हैं, आ रहे हैं जा रहे हैं, दिक्कत है परेशानी है, सामना कर रहे हैं। हम लोग तो किसी प्रशासक से झगड़ा कर सकते नहीं है, किसी एमएलए एमपी से झगड़ा कर सकते नहीं है। आज किसी तरह से हम लोग खतरा मोल लेके जा आ भी रहे हैं। कल अगर किसी तरह का घटना दुर्घटना हो जाता है, 2 4 5 10 आदमी अगर नीचे में चला जाता है, दब जाता है, इसका जवाबदेही कौन लेगा? एसपी लेगा कि डीएम लेगा, के लेगा कि थानेदार लेगा, कौन लेगा इसका? हम लोग के साथ परेशानी है और कब तक रहेगा यह भी कहना मुश्किल है। अभी कहीं कोई बहुत दूर दूर तक कहीं कोई नजर नहीं आ रहा है बात।
देखिए तो क्या स्थिति है, गाड़ी घोड़ा घर में रख के पैदल जा रहे हैं।
बांका जिला आज भागलपुर और झारखंड से एक तरफ से कट गया है। झारखंड से तो पूरी तरह से बांका बाहर है, वो जुड़ाव नहीं है। आज बांका टापू बन गया है और इसका then अगर यदि कहीं न कहीं पड़ता है तो वह राज्य की सरकार पर पड़ता है, क्योंकि राज्य सरकार के पास कोई भी विजन नहीं है जिससे यह लगे कि वह किसी भी जिले के आने वाले 50 वर्षों के बारे में सोच रही है।
बांका में पहली बार पुल 1995 ईस्वी में बाढ़ के कारण ध्वस्त हो गया और उस समय के तत्कालीन मुख्यमंत्री हमारे दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री लालू प्रसाद यादव जी ने फौरन इस पर कार्रवाई किया और एक अच्छे पुल का निर्माण कराया। राष्ट्रीय जनता दल की सरकार जाने के बाद राज्य की ये जो तथाकथित सुशासनी सरकार है, इन्होंने बाहर की कंपनियों के द्वारा बालू का इतना खुदाई करवाया, जिसके कारण से कि पुल का बेड ही दब गया और आज नदी 10 फीट गहरा हो गया है, जिस कारण से कि वह पुल बैठ गया। अन्यथा पुल बहुत मजबूत था। अभी सरकार को कम से कम उस पर डाइवर्सन बनाने की आवश्यकता थी, जो आज तक जो जिला आपदा का जो कोष होता है उससे भी डाइवर्सन बनाने की आवश्यकता नहीं हुई। सरकार को समझ में आया और ना ही जिला प्रशासन को समझ में आया, जबकि बालू कंपनी अपने ट्रक को पार करने के लिए डाइवर्सन अपने से बनाया, उसको जिला प्रशासन ने अपना नाम दे करके कि हमने डाइवर्सन बनवाया है, चानन पुल में डाइवर्सन चालू हो गया। यहाँ के स्थानीय विधायक जो एक नंबर के घोटालेबाज भी मंत्री हैं, राजस्व मंत्री, उनका बयान आया यह पुल बन जाएगा, ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा। तथाकथित जितने भी सांसद विधायक जो हैं, जो सत्ता का आज रसपान कर रहे हैं, सत्ता के मद में चूर है, वो सिर्फ बयानबाजी कर रहे हैं, हवाबाजी से अपना काम चला रहे हैं और होना जाना कुछ नहीं है। ये तो कहावत यही हुआ कि मतलब आप करते जाइए, वो एक कहावत है दसवा में हम लोग इधर की कालका निपलो गेले है, आज को निपलो देखो है। आज की स्थिति यह है कि बांका जिला में विकास का कहीं कोई नाम नहीं है। जो कुछ भी था वह भी समाप्ति की ओर है और यह सरकार अगर और ज्यादा दिन तक रहेगी तो यह बिहार को बर्बाद करके ही दम लेगी।